टीम दृष्टि प्रस्तुत कर रही है किताबों की एक नई श्रृंखला, प्रीलिम्स प्रैक्टिस सीरीज। इस सीरीज में है छह पुस्तकें, जिनकी मदद से आप कर सकेंगे प्रीलिम्स परीक्षा के लिए दस हजार से अधिक प्रश्नों का अभ्यास, ताकि परीक्षा में अधिकांश प्रश्न आपको जाने पहचाने से लगें और आप आसानी से भेद सकें प्रीलिम्स का चक्रव्यूह। इन किताबों में शामिल हैं आज तक पूछे गए व भविष्य के लिए संभावित सभी प्रश्न, IAS, PCS, UGC NET, CDS, NDA व सीएपीएफ आदि सभी परीक्षाओं के प्रश्नों का संकलन, प्रत्येक प्रश्न के उत्तर की विस्तृत व्याख्या। प्रीलिम्स प्रैक्टिस सीरीज की छह किताबें हैं। भारतीय संविधान व राजव्यवस्था 1600 से ज्यादा प्रश्न, भारतीय इतिहास एवं कला संस्कृति 2300 से ज्यादा प्रश्न, भूगोल एवं पर्यावरण पारिस्थितिकी 2500 से ज्यादा प्रश्न, भारतीय अर्थव्यवस्था 1200 से ज्यादा प्रश्न, सामान्य विज्ञान एवं विज्ञान प्रौद्योगिकी 1500 से ज्यादा प्रश्न, भारत 2020 बजट आर्थिक सर्वेक्षण व करंट अफेयर्स, इसमें है 1500 से ज्यादा प्रश्न। खरीदने के लिए संपर्क कीजिए अपनी नजदीकी बुक शॉप से या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट Drishti I S dot com या मंगवा लीजिए अमेजॉन अथवा फ्लिपकार्ट से। आपकी सुविधा के लिए इन किताबों के डायरेक्ट लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिए गए हैं।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Drishti IAS editorial analysis के एक नए एपिसोड में। इस एडिटोरियल एनालिसिस में हम तीन चीजें करते हैं। पहला, एडिटोरियल का लिंक स्थापित करते हैं यूपीएससी सिलेबस के साथ। दूसरा, एडिटोरियल के की पॉइंट्स को समझने की कोशिश करते हैं। और तीसरा, एडिटोरियल में आए हुए की कॉन्सेप्ट्स जो कि एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं, उन पर भी चर्चा करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का एडिटोरियल एनालिसिस।
प्रिय व्यूअर, यह वीडियो अंग्रेजी में भी उपलब्ध है। देखना चाहें तो आप हमारे English channel Drishti IAS English पर जाएं। आपकी सुविधा के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंग्लिश वीडियो का लिंक भी दिया गया है।
आज का आर्टिकल हमने हिंदुस्तान टाइम्स से लिया है और ये 20 जुलाई को आया है। आर्टिकल का शीर्षक है डिसइंटेंगलिंग India's Trade Surplus और ये कहता है कि भारत के जो एक्सपोर्ट्स हैं वो धीरे-धीरे अपने पुराने स्तर की तरफ आ रहे हैं, लेकिन जो इंपोर्ट्स हैं वो कुछ कैटेगरीज में बहुत ज़्यादा गिर गए हैं, लेकिन उनका गिरना इतनी भी बुरी खबर नहीं है। तो आइए देखते हैं इसका सिलेबस के साथ लिंकेज। तो एडिटोरियल लिंक होता है डायरेक्टली GS Paper 3 के साथ, जहां की इकोनॉमिक डेवलपमेंट एक मेजर टॉपिक है। और यहाँ क्योंकि बात होगी भारतीय अर्थव्यवस्था की, और अभी जो हाल में ही भारतीय इकोनॉमी ने पहली बार 18 सालों में Trade Surplus को देखा है, तो इसके पीछे क्या कारण है और क्या ये भारत के लिए अच्छा है या बुरा। तो सिलेबस के साथ लिंक स्थापित करने के बाद आइए देखते हैं आर्टिकल के की पॉइंट्स। तो आर्टिकल के की पॉइंट्स में जाने से पहले आइए समझते हैं कि मसला क्या है। तो हाल ही में जो फिगर्स आए हैं उसके द्वारा ये पता चला है कि भारत का जो ट्रेड बैलेंस है वो सरप्लस पे चला गया है जून 2020 में, और ऐसा ये पिछली बार हुआ था जनवरी 2002 में, यानी कि 18 साल पहले भारत ने Trade Surplus रिकॉर्ड किया था किसी महीने में, और अब ये जून 2020 में दोबारा से Trade Surplus की स्थिति बनी है। और अगर ये कोई आम सिचुएशन होती, नॉर्मल सिचुएशन, तो Trade Surplus को इकोनॉमी के लिए अच्छा माना जाता है, इससे मोमेंटम मिलता है इकोनॉमिक ग्रोथ को, क्योंकि Trade Surplus का मतलब है कि आपके एक्सपोर्ट्स बढ़ रहे हैं और आपके इंपोर्ट्स घट रहे हैं, और आमतौर से इसे अच्छा माना जाता है किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए। लेकिन अगर हम आज की सिचुएशन की बात करें, जबकि पूरे विश्व में ग्लोबली इकोनॉमीज कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं, इकोनॉमीज में संकुचन हो रहा है, ऐसी स्थिति में ये Trade Surplus शायद इतनी अच्छी खबर नहीं है और इसमें कोई बुरी खबर भी छिपी हो सकती है, जैसे कि जो डिमांड है वो भी कम हो रही है। और यहाँ एक और चीज़ जानने की ज़रूरत है कि जो वर्ल्ड इकोनॉमी है उसमें आजकल ग्लोबल वैल्यू चेन्स हैं, यानी कि जो बहुत सारा ट्रेड फ्लो है उसको गति देता है डिराइव्ड डिमांड। यहाँ हमें समझना चाहिए कि डिराइव्ड डिमांड का क्या मतलब है। तो डिराइव्ड डिमांड को आसानी से एक एग्जाम्पल के जरिए समझा जा सकता है कि अगर डिमांड बढ़ रही है वुडन फर्नीचर की, यानी कि लकड़ी के बने हुए फर्नीचर की, तो इसकी डिमांड बढ़ने से लकड़ी की डिमांड भी बढ़ना स्वाभाविक है। तो ये होगा डिराइव्ड डिमांड, यानी कि एक्चुअल डिमांड जो बढ़ रही है वो है प्रोडक्ट ए की, लेकिन इसकी वजह से प्रोडक्ट बी की भी डिमांड में बढ़ोतरी हो रही है क्योंकि ये इससे जुड़ा हुआ है। तो आजकल जो ग्लोबल वैल्यू चेन्स हैं उनमें जो ट्रेड फ्लो हो रहा है वो ज़्यादातर डिराइव्ड डिमांड के थ्रू ही हो रहा है। और इसमें एक और उदाहरण से समझ सकते हैं कि अगर कोई मोबाइल फ़ोन फैक्ट्री भारत में लगी हुई है और वो इंपोर्ट करती है बैटरी और मदरबोर्ड, तो अगर भारत में डिमांड में कमी आती है मोबाइल फ़ोन की, तो जाहिर बात है कि अगर मोबाइल की डिमांड में कमी आएगी तो जो बैटरीज और मदरबोर्ड्स भारत के द्वारा इंपोर्ट किए जा रहे हैं उनमें भी कमी आएगी। तो कहीं ना कहीं जो Trade Surplus भारत में जून के महीने में हुआ है वो भी इस डिमांड में कमी को दर्शाता है। और अगर हम वर्ल्ड बैंक का विट्स डेटाबेस को भी देखें तो उसके अनुसार भी जो 90% भारत के इंपोर्ट हैं वो हैं रॉ मटेरियल, इंटरमीडिएट गुड्स और कैपिटल गुड्स, यानी कि ये सारे मटेरियल वैसे हैं जिनको भारतीय कंपनीज के द्वारा उपयोग में लाया जाता है कंज्यूमर गुड्स बनाने के लिए या फाइनल गुड्स बनाने के लिए, जिसको बाद में एक्सपोर्ट भी किया जाता है। और जो कंज्यूमर गुड्स का शेयर है भारत के एक्सपोर्ट्स में वो काफ़ी ज़्यादा है। तो अभी जो अचानक एक Trade Surplus की स्थिति उत्पन्न हुई है ये भारत की वीक डोमेस्टिक डिमांड को ज़्यादा प्रदर्शित करता है, ना कि कोई सफलता भारत ने अर्जित कर ली है इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के मामले में। तो इस बैकग्राउंड के बाद आइए देखते हैं आर्टिकल के की पॉइंट्स। तो आर्टिकल में बताया गया है कि जनवरी 2002 से अब तक पिछले 18 वर्षों की अवधि में भारत में ये पहली बार हुआ है कि जून 2020 में Trade Surplus की स्थिति बनी है। और ये कैसे संभव हुआ? तो अगर हम ईयर ऑन ईयर फिगर्स को देखें तो जो भारतीय एक्सपोर्ट्स हैं इसमें 12.4% की गिरावट आई है पिछले साल की तुलना में, और अगर इंपोर्ट्स को देखें तो उसमें जो गिरावट आई है वो है 47.6% की पिछले साल की तुलना में। तो आप देख सकते हैं कि जो एक्सपोर्ट्स में गिरावट है वो कम आई है, जबकि इंपोर्ट्स में भारी गिरावट है। और इसका क्या इम्पैक्ट हुआ है कि अगर इन दोनों फिगर्स को देखा जाए एक साथ जोड़ के तो भारत के लिए 790 मिलियन डॉलर्स का Trade Surplus की सिचुएशन बन गई है। लेकिन ये जो Trade Surplus है आर्टिकल के अनुसार, तो ये जो स्थिति है ये कहीं ना कहीं भारतीय अर्थव्यवस्था में मांग की कमजोरी को भी दर्शाता है और साथ ही साथ ये ये भी दिखाता है कि जो निर्यात गतिविधि है यानी कि जो एक्सपोर्ट्स की सिचुएशन है उसमें एक तीव्र परिवर्तन भी आया है, जो कि एक अच्छी बात है। तो डिमांड घट रही है या डिमांड कमज़ोर हुई है ये तो बुरा है, लेकिन जो एक्सपोर्ट्स में भारतीय उद्योगों ने अच्छा परफॉर्म किया है वो एक सराहनीय बात है। और आर्टिकल में आगे बात की गई है एक्सपोर्ट्स की, और इसको एनालिसिस के लिए दो श्रेणियों में बांटा गया है, पेट्रोलियम और गैर पेट्रोलियम व्यापारिक वस्तुएं। और इसमें बताया गया है कि COVID19 संकट के कारण पेट्रोलियम उत्पादों की भारतीय मांग में भारी गिरावट आई है, जबकि यही प्रवृत्ति वैश्विक मांग में भी देखी गई है। साथ ही साथ जो कच्चे तेल के मूल्य हैं इनमें भी नरमी आई है। इनके दाम अगर देखे जाएं तो पिछले साल की तुलना में काफ़ी गिरे हैं। और ये सारे कारण कुल मिला के जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं उसके एक्सपोर्ट्स में संकुचन की स्थिति को बनाते हैं। और जून का अगर हम एक्सपोर्ट सिचुएशन को देखें तो जो नॉन पेट्रोलियम कैटेगरी है उसमें पिछले वर्ष की तुलना में केवल 10.1% का ही उछाल आया है। तो इस प्रकार जो जून के आंकड़े हैं वो एक अत्यंत मजबूत पुनरुद्धार का संकेत तो दे रहे हैं। और इसमें श्रेय जाता है भारतीय एक्सपोर्टर्स को भी कि उन्होंने लॉकडाउन के बाद जैसे जैसे अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हुई है तो उन्होंने अपने ऑर्डर पूर्ति के प्रभाव को बनाए रखा है और उसमें उन्होंने अच्छा प्रदर्शन भी किया है। और आर्टिकल बताता है कि जून 2020 में भारत के कच्चे तेल एवं पेट्रोलियम उत्पादों के आयात में 55.3% की गिरावट आई, जिसे असामान्य नहीं कहा जा सकता है क्योंकि लॉकडाउन की सिचुएशन में पूरी तरीके से आवाजाही पर नियंत्रण था और इसी कारण यहाँ जो डिमांड होनी चाहिए थी पेट्रोलियम उत्पादों की वो काफ़ी कम रही। और दूसरा एक इम्पॉर्टेंट कारण रहा है कि जो इंडियन क्रूड बास्केट है इसकी प्राइस में भी काफ़ी कमी आई है। और यहाँ हमें पता होना चाहिए कि इंडियन क्रूड बास्केट के क्या कंपोनेंट हैं। तो इसके अंदर आता है ओमान प्लस दुबई क्रूड जो कि एक बेंचमार्क है, और इसके साथ ही इसमें जुड़ता है ब्रेंट क्रूड। तो इंडियन क्रूड बास्केट का मूल्य 2019 में।
अप्रैल जून के महीने में करीब करीब डॉलर सत्तर प्रति बैरल था और ये अभी के समय में 2020 में ये मूल्य रह गया है करीब करीब डॉलर पैंतीस प्रति बैरल। तो ये करीब करीब आधे पे आ गया है। तो अगर हम क्रूड ऑयल इंपोर्ट्स की बात करें तो जो संकुचन देखा गया है तो वो ना केवल वॉल्यूम टर्म्स में है बल्कि वैल्यू टर्म्स में भी है। और जो वैल्यू टर्म्स में संकुचन है ये भारत के लिए एक पॉजिटिव डेवलपमेंट ही माना जाएगा, क्योंकि भारत अपनी 80% क्रूड ऑयल की ज़रूरतों के लिए इंपोर्ट्स पर निर्भर है। जो दूसरा मेजर आइटम है इंपोर्ट का वो है सोना चांदी, और इसमें जो संकुचन आया है वो आया है 76% तक का। और यहाँ भी जो कारण है वो कोई अनजान कारण नहीं है, जैसे कि लॉकडाउन वाली सिचुएशन में ऐसे समारोह जैसे कि विवाह, पर्व, त्यौहार वगैरह, इनमें जो भारतीय परिवार हैं उन्होंने खर्चा कम किया है और जो ज्वेलरी को लेके डिमांड रहती है उसमें काफ़ी कमी आई है और इसी वजह से इसमें भी संकुचन देखा गया है। और जो दूसरी ज़रूरी बात है कि सोना चांदी के आयात को लेकर हमेशा से एक आलोचना रही है कि भारत में इसकी खपत बहुत ज़्यादा है और इसको लोग जमा करके रखते हैं, जो कि अर्थव्यवस्था के हिसाब से बहुत ही सही नहीं है। तो इसमें भी जो कमी आई है वो भारत के लिए एक अच्छी बात ही मानी जाएगी। आगे आर्टिकल में बताया गया है कि गैर कच्चे तेल एवं पेट्रोलियम उत्पाद और गैर सोना चांदी के अलावा जो तीसरी श्रेणी है उसके मामले में आयात में 41% की कमी देखी गई है और जून 2019 में कुल आयात में 65% की हिस्सेदारी रखने वाली इस श्रेणी में जून 2020 में तीनों श्रेणियों में सबसे कम अंतर का संकुचन आया है। और इस श्रेणी में जो आइटम्स आते हैं वो हैं जो कैपिटल गुड्स हैं, जो कि औद्योगिक गतिविधि एवं मांग के साथ-साथ कंज्यूमर गुड्स की तरफ भी संकेत देते हैं और ये भारत में जो उपभोग की मांग है उसको दर्शाते हैं। और इस श्रेणी में आयात की गिरावट से ये संकेत मिलता है कि जो भारतीय घरेलू मांग है, यानी कि जो डोमेस्टिक डिमांड है, वो कहीं ना कहीं कमज़ोर हुई है। और यहाँ भी आर्टिकल मानता है कि लॉकडाउन वाली सिचुएशन में ये स्थिति भी अपेक्षित ही थी। और आगे आर्टिकल में बताया गया है कि कोरोना संकट के बाद की अवधि में अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए सरकार के द्वारा जो आत्मनिर्भर भारत योजना शुरू की गई है, इसमें गैर कच्चे तेल एवं पेट्रोलियम उत्पाद और गैर सोना चांदी आयातों के स्थानीयकरण पर भी ध्यान केंद्रित करना चाहिए। और यदि ऐसा संपूर्ण रूप से नहीं भी किया जा सकता है तो भी कुछ ना कुछ स्तर तक इसे किया जाना चाहिए, तभी भारत की जो इम्पोर्ट डिपेंडेंस है उसमें कमी आएगी। और जो Trade Surplus अभी अन्य कारणों से बना है, जैसे कि जो डिमांड में गिरावट आई है इसकी वजह से इंपोर्ट्स घट गए हैं और एक्सपोर्ट्स में उतनी गिरावट नहीं हुई है, तो इस वजह से सरप्लस की सिचुएशन बनी है। तो अगर ऐसा किया जाएगा सरकार के द्वारा तो सही मायने में हम सरप्लस की स्थिति में जाएंगे, जो कि इकोनॉमी को वास्तव में फायदा पहुंचाएगा। और अंत में आर्टिकल यही कहता है कि महत्वपूर्ण भूमिका इस बात की होगी कि एक्सपोर्ट्स की ये श्रेणी वित्तीय वर्ष की खुली अर्थव्यवस्था वर्ग, यानी कि अब जो अनलॉक वाली सिचुएशन आ रही है उसमें कैसे विकसित होती है और भारत अपने स्थानीय विनिर्माण विकल्पों के निर्माण में सफल होता है या नहीं, ये भी देखने वाली बात होगी। तो ये सब था आर्टिकल के की पॉइंट्स में। अब आइए देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स। तो सबसे पहले की कॉन्सेप्ट्स में देखते हैं Current Account Deficit और Trade Deficit का अंतर। तो Current Account Deficit तब होता है जब एक देश अपने इंपोर्ट्स में ज़्यादा पैसे खर्च करता है जो कि उसको अपने एक्सपोर्ट से प्राप्त होते हैं, और Trade Deficit तब होता है जब देश का इंपोर्ट उसके एक्सपोर्ट से ज़्यादा होता है। और यहाँ जानने वाली बात यह भी है कि Current Account Deficit ज़्यादा बड़ा टर्म है, यानी कि ज़्यादा ब्रॉड टर्म है, और इसके अंतर्गत ही आता है Trade Deficit. तो अगर Current Account Surplus होगा यानी कि आप Trade Surplus भी होगा, और अगर Current Account Deficit है तो मतलब Trade Deficit भी है। और यहाँ हमें ये पता होना चाहिए कि Balance of Payment जो होता है इसमें दो अकाउंट्स होते हैं, एक Current Account होता है और दूसरा होता है कैपिटल अकाउंट। और Balance of Payment में Current Account और कैपिटल अकाउंट को अगर हम जोड़ेंगे तो इसका सम होगा ज़ीरो, यानी कि जो Current Account में नेगेटिव साइड में जाएगा वही कैपिटल अकाउंट में पॉजिटिव साइड में आएगा और वाइसी वर्सा। Current Account किसी भी देश का होता है जिसमें कि पैसे जो वो देश रिसीव कर रहा है या पे कर रहा है गुड्स एंड सर्विसेज के लिए, इन्वेस्टमेंट्स के रूप में, पैसे जो बाहर भेजे जा रहे हैं या सैलरीज के रूप में या पेंशन्स के रूप में, ये सारा Current Account में आता है। और कैपिटल अकाउंट जो होता है वो रिकॉर्ड करता है ट्रांजैक्शन एंटिटीज के बीच में जो कि देश में स्थित हैं और बाकी विश्व के साथ। और इसमें ऐसी चीज़ें आती हैं जैसे कि foreign direct investment, sale of assets, foreign currency इत्यादि। अब अंत में देखते हैं कि Trade Surplus और Trade Deficit के क्या फ़ायदे और नुकसान हैं। तो Trade Surplus का मतलब है कि हमारा एक्सपोर्ट हमारे इंपोर्ट से ज़्यादा है, तो इंपोर्ट कम है एक्सपोर्ट ज़्यादा है, तो ये Trade Surplus की स्थिति बनती है। और अगर इसका रिवर्स सिचुएशन हो जाए कि इंपोर्ट ज़्यादा है और एक्सपोर्ट कम है तो Trade Deficit की स्थिति बनेगी। तो Trade Surplus के द्वारा क्या फ़ायदे होते हैं कि इसके द्वारा एम्प्लॉयमेंट और इकोनॉमिक ग्रोथ में बढ़त मिल सकती है, लेकिन इसके द्वारा कीमतें बढ़ भी सकती हैं और इंटरेस्ट रेट भी बढ़ सकती है, तो इसका एक नुकसान भी है। और कभी-कभी Trade Surplus के होने से जो करेंसी है उस देश की वो भी एप्रिशिएट कर जाती है, जिससे कि एक्सपोर्ट्स को नुकसान होता है। और किसी देश में अगर लगातार Trade Deficit है तो इससे भी कुछ नुकसान होते हैं। पहला कि जो उस देश में फॉरेन एक्सचेंज की डिमांड होती है वो सप्लाई से ज़्यादा होती है, तो इससे जो वहाँ की डोमेस्टिक करेंसी है वो वीक हो जाती है। दूसरा, कभी-कभी हाई Trade Deficit की वजह से देश को लगातार फॉरेन इन्वेस्टर्स को ढूंढते रहना पड़ता है, जिससे कि जो गैप है एक्सपोर्ट अर्निंग्स और इंपोर्ट पे आउट्स के बीच में उसको कम किया जा सके। और तीसरा कि जो Trade Deficit है वो एक इंडिकेटर भी हो सकता है कि आपके जो डोमेस्टिक गुड्स हैं वो इम्पोर्टेड गुड्स के साथ कॉम्पीट नहीं कर पा रहे हैं। और इसका एक मतलब ये भी निकल सकता है कि आगे चलकर आपके जो डोमेस्टिक गुड्स की कंपनीज या फैक्ट्रीज हैं वो बंद हो जाएंगी और जॉब लॉसेस भी होंगे। तो ये भी Trade Deficit का एक नुकसान है। तो ये था आज के आर्टिकल में। अब आइए देखते हैं किस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं प्रीलिम्स और मेंस में। तो प्रीलिम्स में आपसे पूछा जा सकता है Trade Surplus के बारे में, Trade Deficit के बारे में और current account surplus, current account deficit के बारे में। तो इन टर्म्स की जो इकोनॉमिक सेंस में मीनिंग है वो आपको पता होनी चाहिए। एक्सपोर्ट इंपोर्ट के बारे में भी आपको क्लैरिटी से पता होना चाहिए, इनके लेटेस्ट फिगर्स भी आपको पता होने चाहिए। और अगर मेंस की बात की जाए तो आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि जो वर्तमान में देखा गया है कि भारत का Trade Surplus है, तो ये क्या भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए एक अच्छा डेवलपमेंट है या बुरा डेवलपमेंट है। तो आपको दोनों साइड पे बातें पता होनी चाहिए कि इसमें क्या अच्छाई है और क्या बुराई है और इसका क्या मतलब निकलता है Trade Surplus का, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये था आज के एडिटोरियल एनालिसिस में। फिर मिलेंगे एक नए एडिटोरियल के साथ। धन्यवाद।